दोस्तो अपने अगर हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले गंटे को भी दगा दें क्योंकि हम लाते रहते हैं नेने बिजनेस आइडियाज और नेनी जनकारी केवल आपके लिए बहुत ही फायदेमद बिजनस है हमेशा किताबे बिखती है आपके घर में जितने भी बच्चे होंगे जो भी पढ़ने वाले लोग होंगे आपका भाई हो आपकी बहन हो आपके घर में आपके बच्चे हों वो सभी किताबे जो है रिजिस्टर और किताबे हमेशा खरीदते ह चालिस पचास उन पर काई एक रिजिस्टर आता है आज की टाइम पर तो यह बहुत ही फाइदेमंद बिजनस है इसके बारे में आज सारी जानकरिया आपको देने जा रहा हूं देखिए नोटबुक्स यह किताबे बनाने के लिए सबसे पहले आपको रो मेटीरिल खरीदना पड़ता है रो मेटीरिल की जो कीमत है वो मैं आपको बता देता हूं यह आपको जिससे आप मशीन लेंगे वो ही आपको सारा रो मेटीरिल प्रोवाइड करा देगा अब इसके बाद में शुरू करते हैं किस तरीके से नोटबुक बनती है कौन कौन सी मशीन चाहिए देखिए नोटबुक बनाने के लिए आपको सबसे पहले वाइट पेपर को गत्ते के अंदर डालना है और ये पिन लगाने के लिए मशीन का एस्तिमाल होता है ये मशीन कई तरह कि आती है कुछ सथी आती है, कुछ महेंगी आती है वो उसी हिसाब से काम कर दो है जैसे उनका rate होता है, जैसे उनका size होता है अब आप देख सकते हैं, इसमें पिन लग चुकी है कर दो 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 कर कि ब दो वोखि evolves स्वोरी mm कि अग खी補 सताइस प्रकार प्रेंग प्राम बाल बाल प्रेंग प्रेंग करुण देंगल अगल से कि एंग एंग आफ लाग करें इतना काम दो मशीन ये इस से क्या होता है इसे जो है चकोर किया जाता है नीचे से इकसार किया जाता ये जो नीचे की इस तरफ आप देख पाएंगे यहां पे बिलकुल इकसार कर दिया जाता है प्लेज तो यहां से किस तरीके से इसे रोलर में डाल के थोड़ी दिर रखा जा रहा है ताकि यह नीचे से बिलकुल सही तरीके से इकसार हो जाए अब आप देख सकते हैं यह बिलकुल इकसार हो चुकी है नीचे से सारी नोटबुक को कठा डाला गया इसके अंदर तो यहां पर देखे बिल्कुल इकसार हो चुकी है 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 झाल झाल अब आती है बात यहाँ पे आप देख सकते हैं यह दूसरी वही मशीन है उसकी जो पिछली साइड है यह बड़ी मशीन है पूरी की पूरी एक तो इसकी जो पिछली साइड है उस पे अब इसे ले जाया जाएगा सारी किताबों को और यहाँ पे इन किताबों की कटिंग होग यहां पर इनकी कटिंग शुरू होगी, तो यह आप देख सकते हैं, इन्होंने इस तरीके से इसे बिलकुल एक सार तरीके से रख लिया है, अब यह इन्हें इस मशीन के अंदर डालेंगे, और उपर एक ब्लेड होगा, बहुत ही जादा तेज ब्लेड होता है वो, जो एक बा आप देखिए, अब इस तरीके से इन्हें रखा गया, बिलकुल एक सार करके, यह इन्होंने यह देखिए, यह ब्लेड चल गया, यह आप देख सकते हैं, पूरा बारी ब्लेड होता है ताकि एक सार एक बार में काटते हैं, और हमारी किताब भी जो है कटके तयार हो चुकी आप देख सकते हैं, यह काम हमारा हो गया, हमारा रिजिस्टर जो है बिलकुल बन के तयार हो चुका है, अब यह हमें कुछ नहीं चाहिए, डारेक्ट हमें इसे बेचना है, और कुछ नहीं करना, रिजिस्टर बिलकुल बन के तयार हो चुका है, तो अब इसे थोड़ा सा यह एकसार करेगा जो फाल्तू की जंगा जहां भी होगी उसे यह सही से ब्लेड से कट कर देगा आप देख सकते हैं यह फिट से वही कर रहा है यह देखे फाल्तू का सब कट हो गया बिल्कुल और हमारा रेजिटर बनके बिल्कुल तयार हो चुका है अब ही अब इतने शुरू करना चाहते हैं तो कंपनी का कॉंटाक्ट नबर मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्सन में दे दिया है तो आप उनसे कॉंटाक्ट करके कोई भी जानकारी ले सकते हैं अगर आप हमारे चानल को पहनी बड़ देख रहे हैं तो हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए इससे हमारे चानल पर जो भी वीडियो अप्लोड किये जाएंगे उसकी सूचना आपको दोस्तों इस बुडियो में इतना है दूट करता हूं कि अपनी बुडियो जूर पसंद आई होगी तो प्लीज बुडियो को लाइक और सेर करना ना पुलिए और चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि नहींने बिजनेस आइडियेस पूँचे सबसे पहले आपके पाश्यू